Hi friends, welcome to my channel Nitish Prajapati study point. आज हम आप लोग के लिए हिंदी पद खंड के चैप्टर वन और चैप्टर टू का मोस्ट वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेकर आया हूँ। तो आप लोग बने रहें और देखते रहें Nitish Prajapati study point. तो मेरा जो फर्स्ट चैप्टर है उसका नाम है, मेरा फर्स्ट चैप्टर का नाम है राम बिनु बिरथे जगी जन्मा। तो देखिए मेरा फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, यहाँ से फर्स्ट क्वेश्चन है, गुरु नानक की रचनाओं का संग्रह किसने किया? गुरु नानक की रचनाओं का संग्रह किसने किया? तो ऑप्शन नंबर ए हो जा, का हो जाएगा राइट आंसर, गुरु अर्जुन देव ने गुरु नानक की रचनाओं का संग्रह किया था। यहाँ से देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, गुरु नानक की रचनाओं के संग्रह का क्या नाम था? गुरु नानक की रचनाओं का संग्रह का क्या नाम था? तो यहाँ से आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ख हो जाएगा, गुरु ग्रंथ साहिब, गुरु ग्रंथ साहिब। नेक्स्ट देखिए कह रहा है आसदी वार किसकी रचना है? आसदी वार किसकी रचना है? तो आपका आसदी वार गुरु नानक जी की रचना है। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर घ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए कह रहा है गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? तो ननकाना साहब में, ननकाना साहब में गुरु नानक जी का जन्म ननकाना साहब में हुआ था। तो आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए कह रहा है रही रास कि, किसकी कृति है? रही रास किसकी कृति है? तो रही रास गुरु नानक जी की कृति है। तो ऑप्शन नंबर क यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए कह रहा है गुरु नानक किस भक्ति धारा के कवि हैं? गुरु नानक किस भक्ति धारा के कवि हैं? तो गुरु नानक निर्गुण भक्ति धारा के कवि हैं। ऑप्शन नंबर ख यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए कह रहा है गुरु नानक जी का जन्म कब हुआ था? गुरु नानक जी का जन्म कब हुआ था? तो यहाँ से आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा। गुरु नानक जी का जन्म चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन नंबर ग यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए कह रहा है गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? तो आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा, तलवंडी लाहौर, तलवंडी लाहौर। ऑप्शन नंबर घ यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए कह रहा है गुरु नानक के पिताजी का क्या नाम था? गुरु नानक के पिताजी का क्या नाम था? तो गुरु नानक जी का पिता का नाम कालू चंद सखी था। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर ग आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए गुरु नानक के माता जी का क्या नाम था? गुरु नानक के माता जी का नाम क्या था? माता जी का नाम क्या था? तो गुरु नानक के माता जी का नाम तृप्ता था। ऑप्शन नंबर ख यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए कह रहा है सुलक्षणी कौन थी? सुलक्षणी कौन थी? तो सुलक्षणी जो थी वह गुरु नानक जी की पत्नी थी। तो यहाँ से आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए कह रहा है गुरु नानक के पद किस भाषा में रचित है? गुरु नानक के पद किस भाषा में रचित है? तो यहाँ से आपका राइट आंसर ग हो जाएगा, पंजाबी मिश्रित ब्रज भाषा, पंजाबी मिश्रित ब्रजभाषा। तो यहाँ से आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है गुरु नानक के जन्म स्थान को क्या कहते हैं? गुरु नानक के जन्म स्थान को क्या कहते हैं? तो ननका साहब कहते हैं। आपका राइट आंसर यहाँ से ऑप्शन नंबर क हो जाएगा, ननकाना साहब, ननकाना साहब। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है ननकाना साहब कहाँ स्थित है? ननकाना साहब कहाँ स्थित है? तो ननकाना साहब पाकिस्तान में स्थित है। आपका राइट आंसर ख हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है गुरु नानक की रचना है, गुरु नानक की रचना है। तो गुरु नानक की रचना इनमें से सभी हो जाएंगे। तो देखिए क्या क्या रचना है इनकी, सोशिला, जपूजी, आसदी बार, तो इनमें से सभी। ऑप्शन नंबर घ आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है गुरु नानक ने, गुरु नानक ने किन्हें सम्मान दिया? गुरु नानक ने किन्हें सम्मान दिया? तो स्त्री को गुरु नानक जी ने सम्मान दिया। तो आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है कौन पहले संत हैं जिन्होंने विदेशी आक्रमणकारियों, विदेशी आक्रमणकारियों के विरोध में आवाज़ उठाई? कौन पहले संत है जिन्होंने विदेशी आक्रमणकारियों के विरोध में आवाज़ उठाई? गुरु तेग बहादुर, गुरु अर्जुन देव, गुरु ग्रंथ साहब, गुरु नानक। तो आपका यहाँ से राइट आंसर ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा, गुरु नानक। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है जो नर दुख में दुखी नहीं माने किस लेखक की कृति है? जो नर दुख में दुखी नहीं माने किस लेखक की कृति है? तो यह गुरु नानक जी की कृति है। तो ऑप्शन नंबर ख आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है गुरु नानक का कथन किस कवि के कथन से मिलती है? गुरु नानक का कथन किस कवि के कथन से मिलती है? तो आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर क हो जाएगा, कबीर दास के कथन से गुरु नानक जी का कथन मिलती है। तो यहाँ से आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर क हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है गुरु नानक की मृत्यु कब हुई? गुरु नानक की मृत्यु कब हुई? तो गुरु नानक की मृत्यु पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में हुई। तो आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग होगा, ग राइट आंसर होगा। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर की तरफ, जिसका नाम है प्रेम आईनी श्री राधिका। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कौन सी कृति, कौन सी कृति रसखान की नहीं है? कौन सी कृति रसखान की नहीं है? तो आपका यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा प्रेम फुलवाड़ी। प्रेम फुलवाड़ी है जो कि रसखान की कृति नहीं है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ से देखिए, कह रहा है किसने कहा था, किसने कहा था इन मुसलमान हरिजन पै कोटि हिंदू बारिये, किसने कहा था? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने कहा था इन मुसलमान हरिजनन पै कोटि हिंदू बारिये। तो आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ख हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है मन मानिक में कौन सा अलंकार है? मन मानिक में कौन सा अलंकार है? ऑप्शन का कह रहा है उपमा, ख उत्प्रेक्षा, रूपक, श्लेष, श्लेष। तो वहाँ से आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा, मन मानिक में रूपक अलंकार है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट कह रहा है कि रसखान को किसने दीक्षा दी? रसखान को किसने दीक्षा दी? तो यहाँ से रसखान को गोस्वामी विठलनाथ ने दीक्षा दी थी। तो आपका राइट आंसर यहाँ से ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है रसखान किस काल के कवि हैं? रसखान किस काल के कवि हैं? तो रसखान भक्ति काल के कवि हैं। ऑप्शन नंबर घ यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है रसखान का जन्म कब हुआ? रसखान का जन्म कब हुआ? तो रसखान जी का जन्म 1533 ईस्वी में हुआ था। 1533 ईस्वी में यहाँ से आपका ख आंसर राइट होगा। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है दो सौ बावन वैष्णव वैष्णवन की वार्ता के आधार पर रसखान का जन्म कहाँ हुआ था? दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता के आधार पर रसखान का जन्म दिल्ली में हुआ था। आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा, दिल्ली में हुआ था, दिल्ली में। नेक्स्ट देखिए, प्रेम ऐनी श्री राधिका में कितने दोहे संकलित हैं? प्रेम ऐनी श्री राधिका में कितने दोहे संकलित है? तो आप लोग याद रखेंगे प्रेम ऐनी श्री राधिका में टोटल चार दोहे संकलित हैं। आप लोग याद रखेंगे टोटल चार दोहे संकलित हैं। नेक्स्ट देखिए, कह रहा यहाँ से देखिए, करील के कुंजन ऊपर बारों के अंतर्गत कितने सवैयां संकलित हैं? करील के कुंजन ऊपर बारों के अंतर्गत कितने सवैयां संकलित है? तो यहाँ से राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एक, याद रखेंगे आप लोग। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है दान लीला में कितने छंद संकलित हैं? दान लीला में टोटल ग्यारह छंद संकलित हैं। तो आपका राइट आंसर यहाँ से ऑप्शन नंबर ख हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है राधा कृष्ण के संवाद को किस पद प्रबंध में संकलित किया गया? राधा कृष्ण के संवाद को किस सम, किस पद प्रबंध में संकलित किया गया है? तो यहाँ से आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा, दान लीला, दान लीला। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है मालिन माली किसे कहा गया है? मालिन माली राधा कृष्ण को कहा गया है। तो आपका राइट आंसर का हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है इस पाठ में चिच्चोर किसे कहा गया है? तो आप लोग याद रखेंगे चिच्चोर कृष्ण जी को कहा गया है। तो आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ख हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ख हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है रसखान हिंदी के लोकप्रिय कवि हैं। रसखान हिंदी के लोकप्रिय कवि हैं, तो रसखान जातीय हिंदी के लोकप्रिय कवि हैं। ऑप्शन नंबर ग यहाँ से राइट हो जाएगा, घ, ऑप्शन नंबर घ।
नेक्स्ट देखिए, कह रहा है स्वामी विठलनाथ ने रसखान को कहाँ दीक्षा दी? स्वामी विठलनाथ ने रसखान को पुष्टि मार्ग में दीक्षा दी, तो आपका राइट आंसर ग हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, यहाँ से कह रहा है रसखान ने श्री कृष्ण का लीला गान किसमें किया है? रसखान ने श्री कृष्ण का लीला गा, लीला गान किसमें किया है? तो आपका राइट आंसर सवैयों में का, आपका राइट आंसर का हो जाएगा, सवैयों में किया है। नेक्स्ट देखिए, यहाँ से आधुनिक काल के साहित्यकार हैं। आधुनिक काल के साहित्यकार हमारे भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं, तो आपका राइट आंसर यहाँ से ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, यहाँ कह रहा है प्रेम बरन का अर्थ है। प्रेम बरन का क्या अर्थ है? तो प्रेम बरन का अर्थ प्रेम रंग है, तो यहाँ से आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ख हो जाएगा, तो आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है माली मालिन कौन सा समास है? मालिन मालिन, माली मालिन कौन सा समास है? तो माली और मालिन द्वंद्व समास है। यहाँ से ये भी आप लोग याद रखेंगे कि माली और मालिन द्वंद्व समास है, ऑप्शन नंबर घ यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कह रहा है डॉक्टर विजेंद्र के अनुसार रसखान की मृत्यु कब हुई? डॉक्टर विजेंद्र के अनुसार रसखान की मृत्यु 1618 ईस्वी में हुई, तो आपका राइट आंसर ख हो जाएगा, जो कि आप लोग अच्छी तरह से याद रखेंगे। तो ये थे आपके पद खंड के दो चैप्टरों का मोस्ट वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें और इसी तरह से सभी चैप्टर, सभी विषय का चैप्टर बाय चैप्टर ऑब्जेक्टिव पाने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आऊँ तो आपका मोबाइल पर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच जाए। Thank you.